में ही आज विलीन रहने वाले हैं कुछ पुरानी बातों को लेकर वो उदास भी रह सकते हैं पर घबराने की जुरूत नहीं क्योंकि ये बता रहे हैं दिन के एंड का जो समय होगा आज कोई बड़ा समाचार उनको मिलने वाला है कोई बड़ी नियूस अवश्य ही उनको मिले दर्शक भी हमारे साथ लगता जुड़ रहे हैं और जुड़ने का सिलसिला भी शुरू हो चुका है पहले दर्शक को ले लेते हैं प्रदीप हमारे साथ जुड़े हुए हैं प्रदीप बहुत स्वागत है आपका अपना सवाल पूछिए मेरी देट वर्थ है पच्चीस बारा उन्मीत और जूट आठ पच्पन सुबह है हां जी कोश्चन बोलिए मैं मैडम जी नोकरी के उसमें जन्याद पता हुआ हूँ कोड कचेरियों में कब से निकलूँगा मैडम और मेरे बेटे की देट वर्थ है पच्चीस आठ दोजार एक सुबह साथ पंटिस ओके पहले तुम मैं आपके बेटे के बारे में बता दूँ बेटे का जो डेट वर्थ है वो बहुत अच्छा है वो बता रहा है कि आपका जो बेटा है बहुत इंटेलिजेंट है और कुछ टेक्नोलिजी से जुड़ियों लाइन में जा सकता है और उसके लिए ये जो साल है कुछ अनेक्सपेक्टिड चीजों से जुड़ावा होने वाला है कुछ एक्सपेक्ट टाइप अफ कुछ होगा उसके लिए और अगर वो जॉब करता है आपका बेटा तो उसके लिए ये जो साल है बहुत ग्रोथ वाला है और देखते हैं बाकी क कार्ड क्या कह रहे हैं कि अभी एक हफ्ता तो situation थोड़ी सी ऐसी slow रहने वाली है पर बहुत जल्दी कुछ नई शुरुआत होगी कुछ नए terms and conditions उसकी life में आएंगे जो कि उसके लिए बहुत अच्छे रहने वाले हैं और उसको किसी competition या किसी knowledgeable इंसान से सलहा लेनी चाहिए जिसके बाद उसके लिए जो है बहुत अच्छे उसको results मिलेंगे और अगर वो competition देना चाहता है तो उसको बोले अवश्य ही दे क्योंकि उसके लिए अच्छा रहने वाला है और बाकी जो आपके लिए जो साल है वो बता रहा है कि आपके लिए इस साल कुछ बदलाव आए पुरानी चीजों से जुड़ी होई समस्याँ में अज इस साल गिरे नहने वाले हैं और इस साल आपको कुछ सेक्रिफाइस भी करने पड़ेंगे जो भी आपके समस्याँ हैं उनसे जुड़े होई मगर जो अगला साल है वो बता रहा है वो पॉजटिव है आपके लिए बहुत ही फेवरेबल रहने वाला है कुछ नहीं शुरुआत होगी पर वो अगले साल होगी इस साल नहीं होने वाली है तो इस साल आपके लिए अभी थोड़ा सा डिला ही चलेगा तो इसके लिए अग तोटे बेटे की डेट बड़ एक जुन 1999 है और उसका जन्म समय 9.35 है तो उसके लिए आगे हमें सलाहदे की क्या करना चाहिए और कैसा उसका आगे हमें कैसे उसके कार्ड आपकी क्या बोलते हो ते लिए अच्छा जी ऐसे है कि आपका बेटा जो है उसको फाइनेंस से जुड कोई बिजनस करता है या कोई कारे करता है तो उसके लिए अच्छा रहेगा ये साल उसके लिए बहुत मेहनत वाला रहने वाला है और रिजल्ट उसको मेहनत के एप्रोप्रियेट ही मिलने वाले हैं कार्ड क्या कह रहे हैं उसके लिए इस साल के लिए और कार्ड बोल रहे ह ये साल थोड़ा सा इतना स्ट्रॉंग नहीं है पर ये बता रहे हैं कि छे महीने के अंदर उनको बहुत सक्सेस मिलेगी और अच्छी न्यूज मिलेगी तो छे महीने तक उनको बोलियो पूरी मेनत करें और उसके बाद कुछ अच्छा समचार जरूर मिलेगा बिलकॉल चली आप जानती हैं कि नमबर एक से लेकर नमबर नौ वालो तक के लिए आज का दिन कैसा राएगा साथ ही ये भी जानते हैं कि आज उनके लिए कौं सा लखी नमबर होगा तो अगर ये कोशिशिश करें औरेंज क्लर का उर्माल या औरेंज कलर की कोई भी वस्तू या चीजे खाएं औरेंज कलर की तो उननके बहुत जादा उननके लिए फेवरेबुल रहता है आज का दिन जो है वो बता रहा है कि सब कुछ कंट्रोल में रहने वाला है और नएने प्लैंस बनाएंगे और ओवराल आइवुट से उनके लिए आज का दिन अच्छा है बिल्कुल चलिए राजपाल हमारे साथ जुड़ी हुई है राजपाल जी बहुत स्वागत है आपका अपना सवाल पूछिए यह देखिए जो नंबर्स है वो बता रहे हैं कि पहले तो आप 20 नंबर की हैं तो 20 नंबर वालों के कामों में अक्सर डिलेज होती हैं देरियां लगती हैं पर यह साल जो है आपके लिए अच्छा है जो आप से जुड़ावा भी अच्छा है ग्रोथ का बता रहा है बाकि अब जो कार्ड्स हैं वो भी बहुत अच्छे हैं वो बता रहे हैं कि अराउंड नवेंबर दिसेंबर के आसपास बहुत आपको सक्सेस मिलने वाली है और अच्छे समाचार मिलेंगे तो जो भी आप अपनी कोशिशें कर रही हैं उनको जारी रखिए और नवेंबर दिसेंबर के आसपास कुछ बहुत अच्छा होने वाला आपके साथ चले मीनू हमारे साथ जुड़ी हैं सिर्सा से मीनू बहुत स्वागत है आपका अपना सवाल पूछिए हलो जी मीनू अपना सवाल पूछिए हां जी मैं अपने बेटे के बारे पूछ रही हूँ उसका डेट बर्थ है 21 फरवरी 2003 और वो स्कूल नी जाता उसमें प्रोध बहुत है और वो घर पे अपनी हकूमत चलाता है बिल्कुल भी निढ़ता घर से अच्छा पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि जो आपके बेटे का बर्थ नंबर है वो बता रहा है कि वो बच्चा कुछ भी बोल सकता है ऐसे लोग जो होते हैं जो तीन नंबर की सीरीज के होते हैं वो बेदड़क बोल देते हैं बात और पर दिल का ये अच्छा है सक्सेस्फुल रहने वाला है ऐस पर इस डेट ऑफ बर्थ और इसके लिए भी कुछ कॉमर्च से जुड़ी लाइन जो है वो ठीक रहेगी वागी कार्ड जो हैं क्या बता रहे हैं कार्ड भी यही बता रहे हैं कि आपका जो बेटा है थोड़ा सा क्रोधी सोभाव का जरूर है उसको पेशन्स की और प्यार की सपोर्ट की जरूरत है और कार्ड बता रहे हैं कि आपकी पेशन्स ही उसको आगे ग्रोथ कराएगी और जहां तक हो सके आप सबर रखिए उसकी मदद कीजिए और वो बहुत अच्छा करने वाला कार्ट बहुत अच्छे हैं चलिए नमबर दो वालों के लिए जान लेते हैं आज का दिन नमबर दो के लिए कैसा रहेगा और क्या है लखी कलर नमबर दो वालों के लिए हाँ जी इस नंबर दो वालों के लिए आज का दिन जो है थोड़ा सा उनको क्रोध से दूर रहना है, किसी प्रकार के सदन एंगर से दूर रहना है, समाचार मिल सकते हैं, जो भी उन्हेंने कुछ अभी रिसेंटली प्लान किये थे, उस से जुड़े समाचार मिल सकते हैं, और दो और पिंक कलर का इस्तिमाल करें अपने इंपोर्टेंट कारें के लिए तो उनके लिए अच्छा रहेगा चलिए अगले दर्शा को ले लेते हैं अमबाला से सुशील हमारे साथ जुड़े हुए हैं सुशील बहुत स्वागत है आपका अपना सवाल पूछिए नमस्कार मैं जी नमस्कार बताईये मैं में अच्छा साल है चे का साल है और इस साल आपको काम से जुड़ी नई ऑपरचुनिटी जा सकती है नोकरी की अगर तलाश कर रहे हैं तो अच्छी ऑपरचुनिटी मिल सकती है वाकी कार्स क्या कह रहे हैं देखते हैं कार्स भी बहुत अच्छे हैं कार्स बता रहे हैं चार महीने के अंदर कोई अच्छी शुरुवात होनी है तो अगर आपने गवर्मेंट जॉब के लिए अपलाई किया हुआ है एक वार अपना डेटो पर फिर से रिपीट कीजिए शोना से एठाण में नौ छे शोना सोना से अच्छा सोना से एठाण में आई आई इसी करना दबता है बेटा और वो क्या वेगा उसका क्या कर पाएगा पहले तो यह जो नंबर्ज है उसके यह बता रहे हैं उसके लिए यह साल उसको बहुत मेंनत करनी पड़ेगी और मेंनत के अनूख कूल ही उसको रिजल्ट्स मिलेंगे कार्ड क्या कह रहे हैं वो कर पाएगा है नहीं कार्ड जो बता रहे हैं अभी उनको जितनी जरूरत है मेंनत की शायद उतनी नहीं कर पारे थोड़ा ला कभी उनको साथ तभी देगा जितनी मेंनत करेंगे तो मैं यही बोलूँगी कि इसका जो उपाय है वो सिर्व मेंनत है और कुछ नहीं है बहुत जादा फेवरेबल नहीं आए हैं कार्ड तो निराश होने की जरूरत नहीं है क्योंकि हम अपनी मेहनत से कुछ भी अचीव कर सकते हैं तो उनको बोलिये लगे रहें मेहनत करते रहें और उनको सक्सेस मिलेगी बिलकुल चलिए हम नमबर तीन वालों के लिए बात कर लेते हैं नमबर तीन वालों के लिए आज का दिन क्यासा रहेगा और साथी जानते हैं कि नमबर तीन वालों के लिए लगे कलर कौन सा थाबित होगा हाँ जी नमबर तीन वालों के लिए जो कार्ड है वो बता रहा है कि आज वो कुछ एग्रेशन में आ सकते हैं गारी धीरे चलाएं किसी के साथ जगड़ा उने के समामना है तो कार्ड थोड़े जादा पॉजिटिव नहीं नजर आ रहे हैं और जो उन्होंने अभी काम करेंगे तो उनको हर कारे में सफलता मिलेगी येलो कलर के फ़ल खाएं येलो कलर की चीज़ें पहने और येलो कलर की चीज़ें अगर दान भी करते हैं वो भी उनके लिए बहुत इérience बिल्कुल चले नमबर चार वालों के लिए बात कर लेते हैं अब कि नमबर चार वालों के लिए आज दिन कैसा रहेगा साथ ही जानते हैं कि कौन सा लखी कलर साबित होगा नमबर चार वालों के लिए हाँ जी जो number 4 वाले जो लोग हैं उनके लिए जो लखी जो color है वो है black और grey ये लोग राहू के प्रभाव में आते हैं और ये लोग बहुत serious किसम के होते हैं hard working लोग होते हैं अब जो cards हैं वो बहुत जादा positive नहीं आये वो बता रहे हैं कि कुछ पुरानी समस्यां उसे जाते हैं अच्छा फील करते हैं तो पूरा दिन भी उनके लिए अच्छा निकलता है तो मेरी ये उनके लिए सला है बिल्कुल चलिए एक दर्शक हमार साथ जुड़े हुए नरेश सिर्सा से जुड़े है नरेश बहुत स्वागत है आपका अपना सवाल पूछिए जी नम जानी से वागत है पहले तो ये बता दूँ कि आने एक्सपेक्टेड आपके लिए ये साल है और जो भी आपको दर्द रहता है वो कम से कम आठ हफतों तक तो भी रहेगा आठ हफतों तक आप इसका उपाए कीजिए जहां तक हो सके जो भी आपको उपाए मिलता वो और आठ हफतों के बाद आपको लगबग दो महीने के बाद आपको इसमें सुधार आता वा नज़र आएगा दो महीने यानि के आठ हफते ही होते हैं तो दो महीने का समय जो है आपके लिए तोड़ा डिफिकल्ट है और उसके बाद इसमें आपको सुधार नज़र आएगा चलि रूबी हमारे साथ जुड़ी है पूंडी से रूबी बहुत स्वागत है आपका अपना सवाल पूछिए हालो जी रूबी सवाल पूछिए अपना मैं मैं अपने भाई के बारे पूछ में सबती हूँ उसकी शादी और जो कब तक लगेगी हाँ जी पहले उसका डेट बश बताओ 4 नॉवंबर 1994 अच्छा जी ऐसा है कि शादी के लिए देखते हैं क्या कार्ड है उसका और जॉब के लिए क्या कार्ड है शादी के लिए तो बहुत फेवरेबल कार्ड है शादी के लिए कार्ड जो बता रहा है वो है आपको मिड नवेंबर और मिड दिसेंबर के बीच में बात पकी होगी है शादी भी होने के संभावना है बहुत जादा अच्छा कार्ड है और जो जॉब है उसके लिए वो बता रहे हैं कि वो अपनी एफर्ट्स करते रहें कोई लेडी लाइक फिगर है कोई किसी सीनि लेडी को जानते हैं तो उसकी मदद लेंगे तो उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा वो इनके मदद कर सकती है कोई जान पर जान की अगर आप लेडी को वुमेन को जानते हैं तो वो इनकी मदद कर सकती है और कारे के लिए भी उनके लिए अच्छा साल है पर उनको किसी क help लेनी पड़ेगी बिल्कुल चलिए तो यहाँ पर दर्शक हमारे साथ जुड़ रहे हैं अपने सवाल पूछ रहे हैं सवालों के जवाब भी मिल रहे हैं और आज हम आपको बता रहे हैं कि आज का आपका दिन का हाल कैसा रहेगा साथ ही ये भी बता रहे हैं कि नंबर एक से लेकर नंबर नौ वालों के लिए लग्की कलर कौन सा साबित होगा लेकिन किस्मत कनेक्शन में यहाँ वक्तों चला एक छूटी से ब्रेक का जलधासी होते हैं नमस्कार, हरेना की आवाज में आपका स्वागत है वो मंच जो आपकी राय जानने की कोशिश करता है और बनता है आपकी आवाज पिछले 28 दिनों में करीब 7 सरकारी स्कुलों पर आवेभावकों ने ताला जड़ दिया जूटी शान बनाई रखने के लिए दुशकम के जो मामले हैं वो दर्ज नहीं किये जाते हैं नेतर जी अपनी जुबान पर लगाम नहीं लगा पाएंगे तो भला जो जनता है उससे क्या उमीद की जाए चेहरे तो बदल चुके हैं लेकिन समस्या जो है वो जसकी तस बनी हुई है नंबर लगा ताल दिनी स्क्रींज पर हमारा फ्लाश के लिया जारा आप आप हमें कॉल कर सकते हैं और भी राए हम तक कहुंचा सकते हैं बार वी के बाद सबसे अच्छा करियर क्या चुन सकते हैं आप डिगरी पर डिगरी या सरकारी नोकरी ICS आपको देता है सरकारी नोकरी की 100% गरेंटी देखिए मेरे यानि परीमल कुमार के साथ एक खास कारिकरम कैसे पाएं सरकारी नोकरी हर रोज दाई बजे बालों की बढ़ती समस्याओं और उनके सुधार की अपेक्षा हे तू टॉक्टर मुकेश अगरवाल से खास बात ची देखिए हर रोज सुभा सारे ग्यारा बचे सिर्फ हारे आरा न्यूस पर श्री गोबिन्द घर जैसा घी हो खाना श्री गोबिन्द ही ले आना श्री गोबिन्द बरबुर्धी का है भंदार लिष्ट पुष्ट होगा परिवार श्री गोबिन्द श्री गोबिन्द एग मार्क शुद्ध देसी घी किसानों के लिए एक विशेश सूचना रूटोस भारत का पहला और एक मात्र माइकोराइजल बायो फटिलाइजर है जिसे भारत सरकार ने मंजूर किया है इसलिए बहतर जड़ जमाओ, अधिक फुटाओ और ज़्यादा पैदावार के लिए अपनी फसलों में इस्तेमाल करें रूटोस कोरोमंडल एग्रिको का सुक्षम जीवी खाज रूटोस मजबूत आधार फसल दमदा भरोसा 25 साल का बादान है तो धान है किसानों की शान है वो पहस ही क्या जो बेबाक नहों वो तरक ही क्या जो भोस नहों और फूसरी सरकार पिछरी सरकार सवाल बड़ा है लोगों की जरूरत को मैसूस कब किया जब वोट चाहिए थे तब मैसूस किया वोट समवाद ही क्या जिसमें समवेदना ना हूँ यासी गूगर के नीचे सभी अपना-पना खेल खेल रहे होना मेकर चाहिए पर नहीं हो रहा नीरी सिरफ इतनी गुजारिश कहल कब हो देखिए मुद्दा नवजोत सिद्दू के साथ सफर चाहिए जैस अभी हो खाना हमेशा ला जवाब होना चाहिए सफर के दोरान चाहते हैं ला जवाब खाना तो अब एक शानदार डेस्टिनीजन मोटल गोल्डन सारास यहाँ आपको मिलता है पहतरीन खाने के साथ फेमली एट्मोस्पियर एनेश वन हाईवे के पास पीपली से सिर्फ आठ किलोमीटर की दूरी पर हमारा पता है सियासत के कभी सियाह तो कभी सफेद चेहरे सियासत दानों के हर पैदरे आपके लिए कभी सही तो कभी घलत लिये गए फैसले और उन फैसलों के पीछे चिपी आपके हग की ख़बर भोलेंगे ख़बर की हर परद सियासत बियाने के तुरंत बाद अपने हर पशू को खिलाई गुलकंदर असायन जो करे पशू के गर्भाशाय की पूरी सफाई जिससे पशू बने रिष्ट पुष्ट वबनाए दूध ज्यादा गुलकंदर असायन जेर व मैल गिराने में सहायक है जी हाँ हरिसंस फार्मसियूटिकल्स का गुलकंदर असायन जेर गिराने वगर्भाशाय की सफाई के लिए अपशू को गुलकंद नहीं गुलकंदर असायन खिलाई दस साथ बहुत कुछ बनते देखा बहुत कुछ बिगरते देखा राजनीती के बदलते माइने देखे सियासी धुरंदरों को धूल होते भी देखा शत्रंच की तरह बिसात बिष्थी देखी बिगरती देखी लगातार दस सालों से बिना रुके बिना ठके हरियाना नियूज सच के साथ हवरें बेबाग बिना ठके बिना ठके स्वागते आप देख रहे हैं किसमत कनेक्शन लगातार हम आपको बता रहे हैं कि आज आपका दिन कैसा रहेगा और कौन सा लगी कलर आपके लिए साबित होने वाला है नमबर चार तक के लिए हमने बात कर ली थी मौनिशा जी आप नमबर पांच के लिए बात कर लेते हैं नमबर पांच आज का दिन है ये कारे से लेकर कुछ नई शुरुत करेंगे और कोई अच्छी नज आएगी उन को और उनके लिए जो कि कलर है वो ग्रीन है जहां तक हो सके ग्रीन कलर का उप्योग करें और उनको अपने पास रखें और उस ड्रंग की चीजें अगर खाएंगे या पैनेंगे तो उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा जोली एक दर्शक हमारे साथ जुड़े हुए है राम हमारे साथ जुड़े में मेरा डेट अबर 16.92 हां जी और में मैं किविल से डिप्लोमा कर रहा हूँ हम हम सुन पारी है में हां सुन पारी हूँ कोश्चन बोलो में डिप्लोमा के बाद जॉब कैसा रहेगा इसके बारे में थोड़ा पिटाई है हां जी अच्छा पहले तुम आपको यह बता दू कि आपका डिप्लोमा कब तक खतम होगा यह बताईए है हेलो चले लगता है संपर्ग हमारा राम से खतम हो चुका है अगले दर्शक को लेने ते गोल्डी हमारे साथ जाखल मंडी से जुड़े है गोल्डी बहुत स्वागत है आपका अपना सवाल पूशे है मैं मेरा पूशे है और इमोशनल किसम का बच्चा है और यह सबको सपोर्ट करता है बड़ा कोपरेटिव है अच्छा बच्चा है और बहुत थाटफुल है उसके लिए यह साल थोड़ा स्ट्रेसफुल रह सकता है और आप उसके बारे में और क्या जाना चाहेंगे कि वो कैसा अगर आप यह जाना चाहते हैं कि वो आगे कैसा करने वाला है तो यह आपको मैं बता दू कार्ज पॉजिटिव हैं बता रहे हैं वो सक्सेस्फुल रहेगा लाइफ में और बहुत मेहनती होने वाला है मेहनत करेगा और सक्सेस उसको डेफिनेटली मिलेगी बिल्कुल नमबर 6 वालों के लिए मौनिशो जी बात कर लेते हैं कि नमबर 6 वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा साथ ही लखी कलर कौन सा है नमबर 6 वालों के लिए हाँ जी जो नमबर 6 वाले जो लोग हैं आज किसी भी प्रकार के लड़ाई जगड़े से दूर रहे और अगर उनको कारे आज बनते वोई नहीं नजर आ रहे हैं यहां किसी प्रकार की हेल्थ इशू हो सकती है तो वो भगवान का नाम लें उपाय करें और उनके लिए जो लखी कलर्स हैं वो हैं वाइट और पिंक क्योंकि यह लोग जो हैं यह शुक्र के प्रभाव में आते हैं तो शुक्र देफता जो हैं वाइट और पिंक से बहुत खुश होते हैं तो इनको उस कलर के कपड़े पहने चाहिए वस्तर पहनने चाहिए और चीजों का सेवन करना चाहिए दूद, दही, चावल इन चीजों का सेवन करें इनका दान करें, फल यह सब चीज़े इनके लिए बहुत अच्छी है और आज थोड़ा उनके लिए बहुत अच्छा दिन नहीं नजर आ रहा है पर उपाय करें, प्रातना करें तो सब ठीक रहेगा बिल्कुल चोले नमबर सेवन वालों के लिए बात कर लेते हैं कि नमबर सेवन वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा और क्या है लखी कलर नमबर सेवन वालों के लिए नमबर सेवन वालों के लिए जो लखी कलर है जितने भी पेस्टल कलर होते हैं लाइट ब्ल्यू, लाइट येलो, लाइट ग्रीन वो इनके लिए अच्छे हैं ये लोग केतू के प्रभाव में आते हैं और इनके लिए आज कोई पुराने मित्रे से उनकी जान पेचान मुलाकात हो सकती है जो लोग पढ़ाई से जुड़े कामों में व्यस्त हैं उनके लि के लिए आज का दिन कैसा रहेगा और क्या है लखी कलर नंबर आट वालों के लिए अगर वो पूरा दिन उनको ऐसे लगता है या पिछले कुछ दिनों से उनको लग रहा है कि लाइव थोड़ी सी डीली चल रही है तो आज सड़नली एक दम से कुछ अच्छा होने वाला है और नंबर आट वाले शनी के प्रभाव में आते हैं इनके लिए जो लखी कलर्स है वो पर्पल हैं ब्लैक हैं और ब्यू कलर्स हैं यह सब इनके लिए इन चीजों को पहने, इन चीजों के फल खाएं, इन चीजों का दान करें, इन चीजों के रंग की चीजों को अगर दान करेंगे तो भी बहुत अच्छा है तो आज का दिन उनके लिए सड़न गुड लग का है चलिए अब आखरी नमबर यानि की नमबर 9 वालों के लिए बात कर लेते हैं कि आज उनका दिन की ऐसर आएगा और क्या है लखी कलर नमबर 9 के लिए हाँ जी नमबर 9 वालों के लिए आज थोड़ा सा पॉलिटिकल सिचुएशन का उनको सामना करना पड़ सकता है इनके जान पे जान के लोग इनके पीछे इनके बारे में कुछ बातचीत कर सकते हैं तो इनको अपने काम में फोकस रखना है वो इनके लिए बहुत अच्छा रहेगा इनके लिए जो लखी कलर है वो है लाल ये लोग मंगल के प्रभाव में आते हैं इवन औरेंज कलर, येलो कलर भी इनके फेवरेबल हैं पर अगर ये लाल कलर के बस्तर पहने अपनी इंपोर्टेंट मीटिंग के लिए या कोई रुमाल अपनी पास रखें तो इनके लिए बहुत फेवरेबल रहेगा चलिए तो ये आज हमने बताया कि आज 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 आपका दिन कैसा रहेगा साथी ये भी बताया कि नंबर एक से नंबर नौ वालों के लिए लगी कलर कौन सा साबित होगा मौनिशा जी बहुत शुक्री आपका हमारे साथ बने रहने के लिए तो यहाँ पर दर्शक भी हमारे साथ लगाता है जुड़े उन्होंने सवाल भी पूछे उनके सवालों के जवाब भी यहाँ पर मिले तो चलिए आज के लिए किस्मत के नाक्षर में बस इतना ही नमस्क मौनिशा जी आपका हमारे साथ लगाता है फसलों पर स्प्रे के दुश प्रभावने पशुओं के थनों में सूजन, गांट, एक थन का सोजाना, खून आना वर दूद कम हो जाना आदी बहुत सी बीमारियों को जन्म दे दिया है इसलिए मैं आपको ये सला देना चाहता हूँ कि आप अपने सभी पशुओं के हर ब्यात पर सोमधारायोग का एक कोर्स जरूर करवाएं आज ही लेकर आईए पशुओं के धनों की हर बीमारी का एक काम्या बिलाच सोमधारायोग पुरू मंडल एकनी को का और एकसल परुफिल और प्रकाश संसलेशन क्रिया को बढ़ाता है पोशक्ततों की उपलब्ता को बढ़ाता है और पौदी को जैविक तथा और जैविक तनाब से बचाता है उच्च गुनवत्ता से बर्पूर ज्यादा पैदावाद में सहाई पुरू मंडल एकनी को का और एकसल पुसलों का देसी घी और एकसल को अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए मैजिक ब्रॉट का परियोग करें श्री गुबिंद घर जैसा घी हो खाना श्री गुबिंद हे ले आना सफर चाहे जैसा भी हो खाना हमेशा ला जवाब होना चाही सफर के दोरान चाहते हैं ला जवाब खाना तो अब एक शानदार डेस्टिनीजन मोटल गोल्डन सारास यहां आपको मिलता है पहतरीन खाने के साथ फेमिली एट्मोस्फियर एनेश वन हाईवे के पास पीपली से सिर्फ आठ किलो मीटर टी तूरी पर हमारा पता है वो पहस ही क्या जो बेबाक नहों अस्था में कितना सुधार आया कैसे जस्टिफाइ करेंगे आप इतने लंबे समय तक सांसद रहे लेकिन अपने ही इलाके में हालात सही नहीं तेरा एहम सवाल यह है कि क्या राजनिती करने से वाइदे करने से बनावा जाएगा वो तर्क ही क्या जो धोस नहों वो अपने परिबार लेकर सरकों पर हे किससे जवाब मांगे राजनिती करोटिया अभी भी से की जा रही है अपकी सरकार फिछी सरकार पर फूश्टी सरकार पिछी सरकार पर सवाल बढ़ा है लोगों की जरूरत को मैसूस कब किया जब वोट चाहिए थे तब मैसूस किया वोट समवाद ही क्या जिसमें समवेदना ना हूँ व्यासी गुगर के नीचे सभी अपना-पना खेल खेल रहे होना मेकर चाहिए पर नहीं हो रहा नीरी सिरफ इतनी गुजारिश पहल कब हूँ देखिए मुद्दा नवजोत सिद्दू के साथ बालों की बड़ती समस्याओं और उनकी सुधार की अपेक्षा हे तू टॉक्टर मुकेश अगरवाल से खास बात चीए देखिए हर रोज सुभा सारे ग्यारा बचे सिर्फ हरयारा न्यूस पर नमस्कार हरयाना की आवाज में आपका स्वागत है वो मंच जो आपकी राय जानने की कोशिश करता है और बनता है आपकी आवाज बुलिटिन के प्रायोजक है हरनी यूनिवरस्टी और जेर गिराने वा गर्भाशाय की सफाई के लिए अपकाशु को गुलकंद नहीं गुलकंद रसायन खेलाई हेडलाइन्स के प्रायोजक हैं MDLR ग्रूप और सर्ताज जिपसम